Guys, welcome to my channel Somya tarot card reading. और इस समय पर आपके जो पर्सन है, जो भी आपके पार्टनर है, चाहे वो मैरिज हो, चाहे आपका रिलेशनशिप मैरिज हो, लव लाइफ हो, या फिर आपका कोई extra marital one side single married relationship हो, तो आपके जो पर्सन है उनकी फीलिंग्स, उनकी एनर्जी आपको लेकर क्या कुछ है, उनके मन में आपको लेकर क्या कुछ चल रहा है, इस चीज़ को, एनर्जीज़ को चेक करेंगे। रीडिंग को देखने से पहले मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगी कि चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि नेक्स्ट नोटिफिकेशन मेरी tarot card reading का मिल जाए आपको। तो देख लेते हैं कि आपके पर्सन की एनर्जीज़ क्या है आपके लिए। एंड रीडिंग देखने से पहले मैं बोलूँगी नेम लेकर ही अपने पर्सन की रीडिंग को चेक कीजिएगा, एनर्जीज़ को चेक कीजिएगा। तो चलिए देख लेते हैं कि इस समय की क्या स्थिति है आपके पर्सन की। तो मैं ये वाले कार्ड ले लेती हूँ क्योंकि एनर्जीज इसमें इस समय पर ज़्यादा फील हो रही है मुझे, तो देख लेते हैं। और इस रीडिंग को आप किसी भी राशि से देख सकते हैं, मतलब आपका सन साइन है, मून साइन है, कोई वीनस साइन से देखते हैं, किसी भी साइन से देख सकते हैं। तो चलिए चेक करेंगे। तो पहला कार्ड क्या कह रहा है आपके पर्सन की तरफ से, उनके एनर्जीज को। यहाँ पर मैं कार्ड ले रही हूँ, फर्स्ट कार्ड। यहाँ पर जो फर्स्ट कार्ड की एनर्जीज आई हुई है, the fool की एनर्जीज आई हुई है। बॉटम ऑफ द कार्ड भी ले लेती हूँ मैं। तो देखिए इस कार्ड को देखकर मुझे ऐसा लग रहा है कि जैसे अभी आपके पर्सन इस समय पर जो करंट सिचुएशन आ रही है, बहुत ज़्यादा अपनी लाइफ में कुछ मुश्किलों में रह रहे हैं, कुछ मुश्किलें दिख रही हैं उनके लाइफ में, कुछ परेशानियां लाइफ में दिख रही हैं। एंड दूसरी तरफ मुझे जो एनर्जीज आ रही है वो यहाँ पर ये भी दिख रही है कि किसी बात को लेकर बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं आपके पर्सन, ठीक है। लाइफ में बहुत ज़्यादा I think हो सकता है किसी चीज़ को लेकर स्ट्रगल कर रहे हो, ये भी चीज़ दिख रही है। दूसरी चीज़, ये जो पर्सन है वो, क्योंकि दो तीन तरह की एनर्जीज आ रही हैं, क्योंकि जनरल कलेक्टिव रीडिंग है, टाइमलेस भी है, तो इसलिए हो सकता है कि ये चीज़ हो कि कहीं ना कहीं पर्सन जो है ना, इस एनर्जीज़ में तो यहाँ पर मुझे लग रहा है कि आपके जो पर्सन है वो साथ चाहते हैं आपका साथ, ठीक है, वो आपका साथ चाहते हैं, सपोर्ट चाहते हैं आपका। और इस सपोर्ट में जो साथ है वो किसी भी तरीके का साथ हो सकता है, उनका फाइनेंशियल हो सकता है कि फाइनेंशियल हेल्प की ज़रूरत हो उनको। कहीं कहीं ये भी दिख रहा है कि बहुत ज़्यादा अकेलापन हो गया है, उसमें भी यहाँ पर दिख रहा है मुझे कि साथ चाहते हैं।
दूसरी चीज़ यहाँ पर ये भी दिख रहा है मुझे कि किसी बात को लेकर बहुत ज़्यादा मेंटली स्ट्रेस हो रहा है, उसमें भी मुझे लग रहा है कि ये इंसान सपोर्ट चाहते हैं और कहीं ना कहीं आपसे अपनी बात को भी शेयर करना चाहते हैं। इस एनर्जीज़ में मुझे जो दिखाई दे रहा है उस एनर्जीज़ के अकॉर्डिंग आपके दोनों के बीच में रिलेशनशिप रहा होगा इस एनर्जीज़ के अकॉर्डिंग, और रिलेशनशिप रहा होगा और रिलेशनशिप काफ़ी लंबे समय से समय तक चला भी होगा और काफ़ी स्टेबल रिलेशनशिप दिख रहा है, काफ़ी ज़्यादा स्टेबल रिलेशनशिप दिख रहा है। पास्ट का सिचुएशन मुझे दिख रही है और बहुत ज़्यादा आप लोगों ने एक दूसरे को लेकर एक होता है ड्रीम्स देखना, सपने देखना, वो चीज़ भी दिख रही है आपके पर्सन की, मतलब काफ़ी ज़्यादा उन्होंने आपको सपने दिखाए। दूसरा मुझे यहाँ पर ये भी दिख रहा है कि शादी से रिलेटेड भी चीज़ मुझे यहाँ पर दिख रही है कि इनके और आपके बीच में रिलेशनशिप हो सकता है कि मैरिड को लेकर हो या मैरिड जैसा हो, या फिर इन्होंने आपके साथ शादी की हो, ये भी चीज़ यहाँ पर दिख रही है। अभी जो एनर्जीज़ आ रही है उस एनर्जीज़ के अकॉर्डिंग फर्स्ट कार्ड में मुझे आपकी सिचुएशन जो दिख रही है उसमें मुझे ऐसा लग रहा है कि आपका पर्सन ने आपको पूरी तरीके से ब्लॉक कर दिया है, आपके साथ अपने रिलेशनशिप को ख़त्म कर दिया है। The fool की एनर्जीज़ यहाँ पर ये भी आ रही है कि एक इतना लंबे टाइम तक चलने वाला रिलेशनशिप सडन अचानक ही इन्होंने पूरी तरीके से तोड़ दिया है, ख़त्म कर दिया है। और इस रिलेशनशिप में एकदम से ही मतलब ऐसा आपको हो सकता है कि फील हो रहा हो कि पर्सन आपसे दूर दूर से भाग रहे हैं, आपकी कोई बात नहीं सुनना चाहते हैं, मूड उनका स्विंग होता रहता है। जब आप इनसे बात करना चाहते हो तो ये बात करते नहीं है और बात करते नहीं है या फिर आपके साथ कनेक्ट नहीं होते हैं, क्योंकि हो सकता है कि क्योंकि इसमें एनर्जीज काफ़ी तरह की एनर्जीज आज मुझे यहाँ पर वाइब्रेशन मिल रही है, तो मुझे लग रहा है कि आप कॉल मैसेज वगैरह पर भी हो सकता है कि कॉल वगैरह आपने लगाया हो, मैसेज के थ्रू बात करने की कोशिश की हो, लेकिन वहाँ से रिस्पॉन्स नहीं मिला है। एंड यहाँ पर मेरे को जो स्थिति दिख रही है आपके बीच में कोई थर्ड पार्टी भी आई हुई है, ठीक है। और ये थर्ड पर्सन जो मेरे को नज़र आ रहा है ये देखिए पहले का भी हो सकता है, कोई इनके घर का फैमिली मेम्बर जो पहले से ही इनके साथ रह रहा हो। और कहीं कहीं मुझे ऐसा भी लग रहा है कि थर्ड पर्सन जो है वो कोई न्यू पर्सन इनके साथ कनेक्ट हो गया है, ठीक है, और उसका ही बर्डन है जिस वजह से पर्सन इस तरह का बिहेवियर कर रहे हैं। क्योंकि यहाँ पर मेरे को आप लोगों के बीच में जो रिलेशनशिप है वो बहुत अच्छा दिख रहा है, बट अचानक से जैसे आ, पर्सन ने मुंह मोड़ लिया है, अचानक से मुंह मोड़ लेना वो चीज़ दिख रही है। तो फूल का कार्ड है ना मतलब, और कहीं ना कहीं ये चीज़ आपको एहसास भी हुआ होगा।
क्योंकि बहुत लंबा रिलेशनशिप ब्रेक हुआ है जिसकी शायद आपने कल्पना भी नहीं की थी, है ना। बट एक बात मैं बताऊं आपको, एक सेकंड, बट इनके साथ खुद भी धोखा हुआ है और नहीं हुआ है अभी तो होने वाला है धोखा। जो थर्ड पर्सन की एनर्जीज आ रही ना, इसमें आप खुद देखो, मैं आपको दिखाती हूँ, समझाती भी हूँ। आप देखो एक पर्सन जो है ना वो ऐसी जगह पर पैर रख रहा है, देखो पास से, जिसमें वो सोच ही नहीं रहा है कि वो आगे एक स्टेप और बढ़ाएगा और वो स्टेप उसका रॉन्ग भी हो सकता है और वो उसके साथ धोखा भी हो सकता है। तो यहाँ पर या तो आपके पर्सन को धोखा मिल चुका है थर्ड पार्टी से, बहुत बड़ा धोखा मिलेगा, ये भी मैं बता देती हूँ आपको। अगर धोखा मिला है ना, बहुत बड़ा चीट किया है थर्ड पर्सन ने, बहुत बड़ा, जिससे ये संभल भी नहीं पाएंगे। अभी और कार्ड में एनर्जीज देखेंगे तो खुलासे होना शुरू हो जाएंगे। एंड ये स्थिति इस चीज़ को भी बताती है कि आगे आने वाले समय में, मान लीजिए अगर आपके पर्सन अभी आपको बिल्कुल भी रिस्पॉन्स नहीं दे रहे हैं या उन्होंने आपके प्यार की वैल्यू नहीं की है, आपके प्यार को नहीं समझ रहे हैं, है ना, और ब्लॉक करके शादी भी तोड़ दी, इंगेजमेंट भी तोड़ दी, सालों पुराना रिलेशनशिप भी नहीं, आ, उसको भी छोड़ दिया, किसी के कहने पर, किसी फैमिली मेम्बर के कहने पर, या कोई आ, नया इनके साथ कनेक्ट हो गया सोशल मीडिया के थ्रू, कोई वर्क प्लेस पर भी दिख रहा है, कोई नया पर्सन हो सकता है कनेक्ट हो गया हो। और कुछ ना अगर आपका वर्क प्लेस है ना तो आप थोड़ा ध्यान दीजिएगा, कुछ लोग ऐसे हैं जो बहुत ज़्यादा ना आ, कहीं ना कहीं आपसे जालस फील भी करते हैं, ये चीज़ भी यहाँ पर हो सकती है, ठीक है। वेल, यहाँ पर जो मुझे दिख रहा है कि इन पर्सन के साथ इस सिचुएशन के हिसाब से आगे बहुत बड़ा चीट हो भी सक हो चीट होता हुआ भी दिख रहा है और कहीं कहीं हो चुका है, क्योंकि इनको जब तक समझ आएगा तब तक चीज़ें बहुत डिस्टर्ब हो चुकी होंगी। ये भी ना पहले दूसरे कार्ड की एनर्जीज आई हुई है, तो मतलब साफ है कि आ, ऐसी स्थिति चल रही होगी, क्योंकि एनर्जीज में यहाँ पर फर्स्ट कार्ड ही यहाँ पर ये है। तो थर्ड पर्सन ने तो चीट किया है इनके साथ और हो सकता है कि इन्होंने इस चीज़ को ये समझ भी चुके। चलिए कुछ और कार्ड्स को देखेंगे, थोड़ा एनर्जीज को ना अच्छे से रीड करेंगे कि ये दो कार्ड क्यों आए। पहले तो मैं इस कार्ड को ही ज़रा सही से एक्सप्लेन कर लूँ और मैं खुद भी देख लूँ कि आखिर ये क्या है इस कार्ड की energies. So universe please guide कर दें ज़रा इस कार्ड को, मुझे सही से समझा दें यूनिवर्स प्लीज़, ताकि मैं अपने जो भी सब्सक्राइबर्स हैं, व्यूवर्स हैं, उनको समझा पाऊँ, बता पाऊँ। तो मुझे इस कार्ड के लिए कार्ड दे दें, एक्सप्लेन कर दें, डिफाइन कर दें यूनिवर्स प्लीज़।
अच्छा जी, एग्जॉशन का कार्ड है और यहाँ पर थर्ड कार्ड इज गाइडेंस. ओहो, मिसगाइड किया था ना जिन्होंने मिसगाइड किया था या जिन्होंने दूर किया था इनको आपसे, आज वही लोग मतलब इनसे खुद दूर हो गए हैं और इनके साथ धोखा किया है। और देखिए इस कार्ड के अकॉर्डिंग पर्सन की तो कंडीशन इस समय पर ये है, एग्जॉशन में है, स्ट्रेस में है, तनाव में है, ठीक है। और ये पर्सन आपको मिस भी बहुत ज़्यादा कर रहे हैं और यहाँ पर नाइन नंबर भी है तो फिर फायर साइन बन रहा होगा एनर्जीज के अकॉर्डिंग। गुस्सा बहुत दिख रहा है, गुस्सा बहुत दिख रहा है, तो कहीं ना कहीं पर्सन गुस्सा भी बहुत हो रहे होंगे, बहुत स्ट्रेस हो रहा होगा, बहुत गुस्सा हो रहा हो, हो रहे होंगे। और कहीं ना कहीं ये जो गुस्सा, जो फ्रस्ट्रेशन, जो स्ट्रेस, वो थर्ड पर्सन के ऊपर पूरी तरीके से हो रहा होगा। मतलब कहीं ना कहीं इस पर्सन को समझ आ, आ रहा है कि ये गलती की थी इन्होंने और इस मिस्टेक की वजह से ये आपसे दूर हुए थे। ये आपके हस्बैंड वाइफ हो सकते हैं, आ, इनके साथ कोई ऐसा रिलेशनशिप भी हो सकता है आपका जो लव रिलेशनशिप हो और बहुत लंबे समय से आपका लेकिन रिलेशनशिप इनके साथ चल रहा है। ये चीज़ मुझे यहाँ पर अच्छी तरीके से दिख रही है। एक लंबे समय से आप दोनों के बीच में एक रिलेशनशिप था, क्योंकि आ, जब इन्होंने आपके साथ ब्रेकअप किया था या जब इन्होंने आपकी कदर नहीं की थी, आपको बहुत ज़्यादा इस तरीके का बिहेवियर करना, झगड़े करना या कुछ ऐसा सुना देना जो अनएक्सपेक्टेड था आपके लिए, जो आपने सोचा भी नहीं था कि इतना कुछ सुना देंगे, इतना बैडली बिहेवियर करेंगे, तो वो चीज़ें भी इन्होंने जो की ना, उसका कहीं ना कहीं अब ये समझ लो आपकी कर्मा है ना, कर्मा था जो थर्ड पर्सन के रूप में इनकी लाइफ में आया और उस कर्मा ने इन्हें और आपको भी अलग कर दिया और आ, कहीं ना कहीं ये बहुत हर्ट भी हो रहे हैं। अब इनको ऐसा फील हो रहा है कि इनसे तो बहुत बड़ी गलती हो गई और इन्हें ऐसा नहीं करना चाहिए था। मतलब एक आ, एक ऐसे एनर्जीज होती है ना जो भी अंदर ही अंदर इंसान को तोड़ देती है। तो बिल्कुल अकेले हो चुके हैं, फीलिंग्स सैड आ रही है। और मैंने कहा था ना आपसे कि कहीं ना कहीं चीट हुआ है, तो इस कार्ड के अकॉर्डिंग चीट हो चुका है, कुछ धोखा मिला है। और जो थर्ड पर्सन ने अगर इनको कुछ गाइड किया हो, गाइडेंस का कार्ड है, तो मीन्स मिसगाइड किया होगा या कुछ ऐसा गाइड किया होगा जिसकी वजह से ये आपसे दूर हो गए थे। तो आज इनको ये चीज़ में रियलाइज़ भी हो रहा है, है ना, क्योंकि ये आपसे दूर हुए नहीं थे, वो किया गया था इनको। बहुत ज़्यादा पूरी तरीके से एनर्जीज कंट्रोलिंग भी आ रही है जिसमें आ, समझ ही नहीं पाए ये चीज़ें कैसी होती चली गई, हालात कैसे होते चले गए। इन्होंने अचानक से अनन फनन में वो डिसीज़न ले लिया जिस डिसीज़न में आज इन्हें पछतावा हो रहा है। तो या तो इन्होंने अचानक से मूव ऑन कर लिया जिसमें आज इन्हें लग रहा है कि अरे मैंने ये क्या कर लिया। मैरिज थी तो मैरिज तोड़ दी है तो भी इन्हें रियलाइज़ हो रहा है। सालों पुराना रिश्ता, चाहे एक्स्ट्रा मैरिटल हो चाहे लव रिलेशनशिप हो, भाई कोई भी हो, रिश्ता इन्होंने ब्रेकअप कर दिया। उस समय एहसास नहीं हुआ था। मैं आपको ये भी बता दूं, जब ये आपको बहुत ज़्यादा मतलब आपको खुद ही उल्टा ब्लेम कर रहे थे, आपसे आपसे रूडली बोल रहे थे। इफ़ अगर आपके साथ मेरी रीडिंग रेजोनेट करे तभी इस चीज़ को रखेगा, वरना नहीं। क्योंकि एनर्जीज यहाँ पर शो कर रही है कि उस समय जो थर्ड पर्सन गाइड कर रहा था इन्हें या जो चीज़ें थी वो इन्हें समझ नहीं आई थी, जितना कुछ इन्हें आज समझ आ गया है। आपके प्यार की परवाह कर रहे हैं, वैल्यू कर रहे हैं। और आज तो मुझे ये भी नज़र आ रहा है कि आपके पर्सन इस कार्ड के अकॉर्डिंग ये चीज़ सोच रहे होंगे कि मतलब आ, अब उन्हें आ, अब उन्हें क्या करना है, मतलब उनका नेक्स्ट एक्शन जो दिख रहा है वो पूरी तरीके से आपके साथ देने वाला दिख रहा है। क्योंकि देखो इस कार्ड को, और इस कार्ड में रियलाइज़ जब होता है, किसी चीज़ को समझ आती है, तभी हम एक्शन लेते हैं। तो उनका एक्शन दिख रहा है कि हाँ भाई जो गलती हुई सो हुई, अब चीज़ें ठीक करने करनी पड़ेंगी, करने चाहते हैं। चाहते क्यों हैं? क्योंकि कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा अकेलापन फील कर रहे हैं। चलिए और एनर्जीज़ को चेक कर लेते हैं। मैंने इस कार्ड को एक्सप्लेन कर दिया है आपको, क्योंकि देखो एक चीज़ और बता देती हूँ मैं, फिर आगे बढ़ूंगी। क्योंकि यहाँ पर जो मैंने आपको ये बताया था ना कि वो उस समय नहीं समझ पाए थे आपके पर्सन की वो गलती कर रहे हैं, मिस्टेक कर रहे हैं, या वो वो जो भी कुछ कर रहे हैं उसका परिणाम उन्हें ऐसा मिलेगा, है ना, कि वो बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग करेंगे, स्ट्रेस करेंगे। तो वही चीज़ अब हुई है यहाँ पर, और अब वो समझ रहे हैं, अंडरस्टैंड कर रहे हैं कि हाँ मिस्टेक तो थी जो उन्होंने प्यार को नहीं समझा। चलिए अभी और देख लेते हैं। लेट गो किया था ना आपको, मूव ऑन कर लिया था आपसे, है ना। और अब देखो लेट गो के बाद कौन सा कार्ड आ रहा है, तो पूरी तरीके से सैड होना, अपसेट होना, ये चीज़ दिख रही है। अपना जैसे मैं यहाँ पर देख रही हूँ कि आप लोगों के बीच में कम्युनिकेशन अच्छा था पहले, बॉन्डिंग बहुत अच्छी थी, मानते बहुत थे आपको, ये तो बहुत मानते थे। और इस समय भी जो मुझे सिचुएशन दिख रही है उसमें कहीं ना कहीं आपके लिए फीलिंग्स दिख रही हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा फीलिंग्स से भी ज़्यादा मुझे ना यहाँ पर बहुत ज़्यादा हर्ट होते हुए दिख रहे हैं आपके पर्सन। और कुछ ऐसी चीज़ें भी दिख रही हैं जिसमें मतलब इन्होंने अपने मतलब जो वादे किए थे उन पर तो कायम नहीं रही है और वो चीज़ें इन्होंने एकदम से ख़त्म ही कर दी। तो ये चीज़ भी मुझे यहाँ पर इनकी दिख रही है। राशियाँ मुझे जो दिख रही हैं बता देती हूँ। राशियों के लिए मैं दो कार्ड और लूँगी एंड यूनिवर्स से प्रार्थना करूँगी कि मेरे सब्सक्राइबर्स को सपोर्ट करें, जो भी सब्सक्राइब करते हैं, सब्सक्राइबर है, व्यूवर्स हैं, यूनिवर्स सपोर्ट करें मेरे सब्सक्राइबर्स को, रियूनियन हो जाए, व्यूवर्स सपोर्ट करें। देख लेती हूँ मैं, उसके बाद राशियाँ बता देती हूँ। फाइनेंशियल प्रॉब्लम भी है इनको कहीं कहीं, और इनको ना फैमिली प्रॉब्लम्स भी हैं, मतलब फैमिली में भी देखो कुछ चीज़ें इनकी ठीक नहीं चल रही हैं। और मेन चीज़ क्या है ना कि मूड बहुत स्विंग हो रहा है अभी भी, मतलब कहीं कहीं मुझे दिख रहा है कई बार ये गुस्सा जल्दी हो जाते हैं, चिड़चिड़ाहट बहुत ज़्यादा है इनके अंदर, मतलब पहले जो सिचुएशन थी उसके अपोजिट हो गई है आज इस समय पर। तो क्योंकि ये अब उनको लगता है ना कि ये अपनी जिम्मेदारियां निभा निभाई नहीं इन्होंने। एक होता ना गिल्ट कि हाँ मैंने मैंने अपनी चीज़ों अपनी अपनी जिम्मेदारियां नहीं निभाई या मैंने वो नहीं किया जो मैंने कहा था। तो अभी अपने अपनी चीज़ों को जो इनकी कमियाँ थी इनकी तरफ से वो पूरा करना चाहते हैं। दूसरी तरफ मेरे को ना ये भी दिख रहा है कि कहीं कहीं जो पर्सन है ना वो आपके साथ मैरिज चाहते हैं। अब ये मैरिज वाला जो मेरे को सीन दिख रहा है इसमें क्या है कि ये आपसे दूर है, ठीक है, मतलब इनके साथ आपकी दूरी हो गई है, लेकिन ये जैसे थर्ड पर्सन भी है ना तो लड़ झगड़ कर आएंगे, लेकिन ये ना आपके साथ मैरिज करना चाहते हैं। लवर्स का कार्ड भी इस चीज़ को बोल रहा है, मतलब मैरिज क्या ये पूरी लाइफ फ्यूचर आपके साथ चाहते हैं ये पर्सन। और इनकी लाइफ में ना कुछ ऐसी सिचुएशन है जो इन्हें आ, कहीं ना कहीं आ, रोकती है आपकी तरफ आने को, लेकिन उसमें ना ये हैंगमैन वाली सिचुएशन में हो जाते हैं। ये कार्ड देख रहे हो आप, क्योंकि जो मेरे को मैरिज की एनर्जीज मिल रही है इसमें हो सकता है कि इनके ऊपर पहले से कुछ बर्डन हो, लेकिन उस बर्डन की वजह से ये आपके साथ मैरिज नहीं कर पा रहे हैं, लेकिन चाहते हैं ये आपके साथ मैरिज करना। और ये जो अपना बर्डन है ना उस बर्डन को कम करना चाहते हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा परेशान हो चुके हैं इन बर्डन से। फीलिंग्स बहुत अपसेट आ रही है पर्सन की। कोशिश कर रहे हैं ये आपके साथ मैरिज करना चाहते हैं, मुझे नहीं समझ आ रहा किसकी एनर्जीज है, बट मैरिज को लेकर यहाँ पर सिचुएशन दिख रही है। और ये बर्डन में भी जा चुके हैं, ये भी चीज़ दिख रही है। तो देखो कितनी तरह की एनर्जीज आ रही है, मतलब आप ये समझो कि एक तो ये इंसान बर्डन में भी है, ठीक है, हैंगमैन सिचुएशन में इसलिए है क्योंकि ये आपसे प्यार करते हैं और आपकी लाइफ में आना चाहते हैं, आपके साथ एक न्यू बिगनिंग चाहते हैं, शुरुआत से लेकर मतलब एक चाहते हैं कि स्टेबल हो जाए आपके साथ, और इनके साथ आपकी अंडरस्टैंडिंग अच्छी है।
है ना, और अपनी लाइफ में ये परेशान बहुत है, तो ये आपके साथ मैरिज चाहते हैं। तो ये सिचुएशन यहाँ पर मुझे दिख रही है। तो राशियाँ यहाँ पर जो दिख रही हैं इसमें एरीज, लियो, सैजिटेरियस है। देखो एरीज, लियो, सैजिटेरियस और कैप्रिकॉन के पर्सन की तो मुझे यहाँ पर सबसे ज़्यादा चीज़ यही दिख रही है कि ये पहले की पास्ट की चीज़ों को बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं आज की डेट में भी, और इनको ये लग रहा है कि इन्होंने आपके प्यार की कदर नहीं की, है ना। और इन्होंने आपने मतलब इनको समझाया तो होगा, कोई कार्ड में एनर्जीज आ रही है कि आपने इन्हें समझाया भी था कि मतलब इस रिश्ते को मत खो, लेकिन इन्होंने नहीं सुना। पहली बात तो बहुत मुश्किल से बात करने को तैयार ही होते हैं, बड़ी मुश्किल से तैयार हुए थे बात करने को, आपने समझाया भी, लेकिन इन्होंने आपके रिश्ते की कभी कदर नहीं की। दूसरी चीज़ यहाँ पर जो मेरे को आ रही है एनर्जीज वर्गो, कैप्रिकॉन, एक्वेरियस की है, इसमें मुझे पाइसिस, स्कॉर्पियो भी दिख रहे हैं, एरीज भी दिख रहे हैं again, and extra marital one side single married वाली सिचुएशन में यहाँ पर मुझे दिख रहा है कि लव पर्सन बहुत ज़्यादा परेशान है अपनी लाइफ में, और वो थर्ड पर्सन इशू की वजह से कहीं ना कहीं आपके साथ कनेक्ट नहीं कर पा रहे हैं। और ये जो सिचुएशन है, लेकिन इस एनर्जी से ये प्यार आएंगे बाहर, क्योंकि ये प्यार करते हैं आपसे, इनकी फीलिंग्स लविंग है। बाकी का लियो, कैंसर दिख रहे हैं मुझे, है ना, और टॉरस है, लिब्रा है। स्ट्रॉन्ग कनेक्शन तो यहाँ पर फील हो रहा है, लेकिन मैं आपसे ये बोलना चाहूँगी कि पर्सन बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन वाली स्थिति में हो गए हैं, बहुत कंफ्यूज हो गए हैं ये पर्सन, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा चीज़ें ऐसी हुई हैं इनके साथ जिसमें इनकी लाइफ में बहुत तरह की प्रॉब्लम्स आई हैं, और आप दोनों के बीच में इतने लंबे समय से मतलब सब कुछ, मतलब कहीं कहीं तो मुझे दिख रहा है कि फैमिली तक तैयार हो गई थी शादी के लिए, फैमिली तक तैयार हो गई थी आपको अपनाने के लिए, और सब कुछ ठीक हो चुका था आपकी लाइफ में। मतलब इतना कुछ मुझे दिख रहा है कि आप लोगों के बीच में सब सही था, स्मूथली जा रहा था। एक अचानक से जैसे होता ना कि एक अचानक से एक लहर आई और सब कुछ लेके चली गई, वो चीज़ दिख रही है। अब तो ये मतलब ऐसी सिचुएशन में है ना कि अब ये बहुत समझ चुके हैं, संभल चुके हैं, और ये खुद खुद चल के आपके पास आना चाहते हैं, खुद। अब आप ये सोचो कि आपके लिए लवर्स का कार्ड आया हुआ है, तो लवर्स के कार्ड में ये खुद खुद ये अब आपको आपको आपके पास खुद आएंगे, खुद से मजबूर हो गए हैं ये। मतलब इतनी चीज़ें इनकी लाइफ में डिस्टर्ब हुई, चाहते तो पहले भी थे ये आपको, चाहते तो अभी भी हैं, लेकिन बीच में सिचुएशन ऐसी हो गई थी जिसकी वजह से इन्होंने बिल्कुल भुला दिया था आपको, और आपने महसूस भी किया होगा कि एकदम से कांटेक्ट ही ख़त्म कर दिया था, दूसरों के कहने में ज़्यादा चलने लग गए थे, है ना। तो अभी ये सिचुएशन दिख रही है, पता नहीं आ, मुझे नहीं समझ आ रहा है कि एनर्जीज़ में आज जो पर्सन है ना वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेस में दिख रहे हैं, मिस कर रहे हैं आपको।
लौटेंगे तो ये है, मैं आपको एक बात बता दूं मैं क्यों कह रही हूँ यहाँ पर, क्योंकि एनर्जीज में जो यहाँ पर सिचुएशन दिख रही है ना, तीनों सिचुएशन को आप अगर देखो तो ये चीज़ का यकीन करना हालांकि आपको इस समय इसलिए बहुत ज़्यादा मुश्किल में होगा क्योंकि लेट गो का कार्ड है, और लेट गो का कार्ड यहाँ पर ये कह रहा है कि आप इंतज़ार इतने लंबे समय से कर रहे हो लेकिन रियूनियन होने का नाम नहीं ले रहा है, तो ये एनर्जीज रुकी हुई है, स्टक हो गई है एनर्जीज। और ये एनर्जीज कहीं ना कहीं दो तीन चीज़ों की वजह से स्ट्रक हुई है। एक तो कंट्रोलिंग एनर्जीज जो कि पूरी तरीके से कंट्रोल, दूसरी चीज़ थर्ड पर्सन का बर्डन बहुत ज़्यादा है आपके रिलेशनशिप में। जो पर्सन के साथ आपकी सिचुएशन दिखी ना रीयूनियन वाली, जो वो है क्योंकि लवर्स का कार्ड है, तो ये इंसान जैसे मैंने बोला ना कि शादी करने के लिए आपके साथ चाहते हैं, क्योंकि शादी के लिए और स्टेबल भी चाहते हैं आप ही के साथ। और बहुत कुछ एनर्जीज में तो यहाँ पर ये भी आ रहा है कि ये ख़त्म कर चुके हैं रिश्ता, लेकिन ये ख़त्म नहीं किया है इन्होंने रिश्ता, ये आपके साथ ही रहना चाहते हैं। तो ये सिचुएशन दिख रही है। दूसरा सौरों का कार्ड है ना, तो ये स्थिति हो रही है, बहुत ज़्यादा मतलब अपसेट हो रहे हैं ये। एंड यहाँ पर आप ये देखो कि हैंगमैन सिचुएशन, तो हैंगमैन सिचुएशन में अगर आपके साथ ऐसा हो रहा है कि कभी बात करते हैं कभी नहीं करते हैं, तो आप समझ जाइए कुछ बर्डन है जिसकी वजह से ऐसा हो रहा है कि सामने से तो ब्लॉक कर दिया है लेकिन पीछे से आप आपके लिए अभी भी आप ही के लिए सोचते हैं। ये जो पर्सन है ना, इनमें से कहीं कहीं मुझे दिख रहा है कि कुछ पर्सन थोड़े से ईगो वाले हैं और ईगो वाले हैं और थोड़ा सा उनको अपनी चीज़ें कह कहते नहीं है खुलकर, है ना। मतलब आप खुद ही सोचो तो सोचो, समझ लो इनके प्यार को बनना इतना तो नहीं कहेंगे ये अभी, तो कुछ ऐसी चीज़ें भी दिख रही हैं। तो राशियाँ मैंने आपको बता दी हैं। सन का कार्ड तो बहुत पॉजिटिव कार्ड आ गया है भाई। तो यहाँ पर मिसअंडरस्टैंडिंग क्लियर होती हुई दिख रही है। अगर आप लोग के बीच में मिसअंडरस्टैंडिंग हुई है, मिसअंडरस्टैंडिंग के पीछे अगर कुछ चीज़ें ठीक ख़राब हुई थी तो मिसअंडरस्टैंडिंग क्लियर होती हुई दिख रही है। पर्सन का मैसेज ले लेते हैं और अगर आप बिल्कुल क्लियर करना चाहते हो अपनी एनर्जीज़ को, बिल्कुल अपने पर्सन के नेम और प्लेस के साथ, अपने नेम और प्लेस के साथ अगर आप चाहते हो रीडिंग, क्योंकि बहुत सारे लोग पूछते हैं मुझसे कि मैम मैं कलेक्टिव रीडिंग में इतनी चीज़ें नहीं समझ पाया जितना मुझे आपसे पर्सनली तौर पर जानना है, खुद का नाम और पर्सन के नेम के साथ, तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। नंबर जो है मेरा nine five four zero one one nine six five zero. I hope कि आप अंडरस्टैंड कर रहे होंगे। सिर्फ यही नंबर है, ओनली यही नंबर, सिर्फ इस नंबर पर मैसेज करें, कृपया कोई भी कॉल ना करें। मैसेज के थ्रू आप अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। तो चलिए दो कार्ड ले लेती हूँ मैं, एक कार्ड आपके लिए है ना, और एक कार्ड आपके पर्सन का आपके लिए। ओके, तो भाई पर्सन के तो पर्सन ने तो सो सोते नहीं है ये पर्सन, क्योंकि वो खुद कह रहे हैं कि मैं सोता नहीं हूँ या सोती नहीं हूँ, जो भी आपके मेल फीमेल पार्टनर। ये ना पूरी रात आपके बारे में सोचते रहते हैं। सुबह इनकी वर्क लाइफ होती है और रात भर ये आपके बारे में परेशान तो हैं ये पर्सन, ब्लॉक करके ना परेशान तो है ये। इनकी एनर्जीज मतलब कई बार तो मेरे को दिख रहा है कि बैठे रहते हैं रात रात भर। असल में क्या ना, आप लोगों के बीच में आई थिंक बहुत लंबा रिलेशनशिप रहा है ना, तो उसको तोड़ना इतना आसान नहीं है। आप खुद सोच के देखो कि अगर हम चार दिन किसी से बोलते हैं तो हमारी एक, एक वो हो जाती है, है ना, कनेक्टिविटी हो जाती है। और ये तो सालों पुराना रिश्ता है, तो भूल के भी नहीं भूल पा रहे, तो सोचते बहुत हैं। Sleepless night just thinking about you, तो हर वक्त आपके बारे में सोचते रहते हैं और कहीं ना कहीं प्लानिंग भी करते रहते हैं कैसे वापस से सब चीज़ें ठीक हों, क्योंकि काफ़ी कुछ चीज़ें ना ख़राब हो चुकी हैं, लेकिन अब इनको ना ठीक करनी है, अब इनको ना वादा निभाना है पूरी तरीके से। ये खुद चाहते हैं कि सारी चीज़ें ठीक हो। अच्छा, एक चीज़ मैं बहुत बताऊँ आपको, क्योंकि आपके कार्ड के हिसाब से भी मैं देखूँ ना, तो आपने ना इनसे अपने आप से भी ज़्यादा प्यार किया है। अगर मैं सही हूँ इस कार्ड के ज़रिए तो मुझे क्या लग रहा है गाइस, आपकी एनर्जीज़ को देखकर आप बताइए कितना सही है मेरी इस समय एनर्जीज़, कि आपने ना अपने से ज़्यादा, अपने आप से ज़्यादा आपने इस इंसान से प्यार किया है, खुद से भी ज़्यादा इनसे प्यार किया है। ये चीज़ मेरे को यहाँ पर दिख रही है। और आज भी ना आप बाहें पसारे खड़े हो कि भाई तुम्हारा मैं स्वागत करूँगा या करूँगी, तुम आओ तो मेरी लाइफ में वापस। तो सच में यकीन मानिए आपके प्यार की जीत होगी। लवर्स का कार्ड है ना, और आज जो आपकी एनर्जीज है ना, आप देखो थर्ड पर्सन की एनर्जीज ने दूर किया था, कंट्रोलिंग एनर्जीज ने, लेकिन आपके प्यार ने, आपके प्यार ने, आपके प्यार की ताकत ने, दिन रात की प्रेयर ने, सोल एनर्जीज ने, आपकी ट्विन फ्लेम एनर्जीज ने इन्हें आपके पास वापस लौटा रहे ना। हमारी एनर्जीज खींचती है जिस चीज़ को हम चाहते हैं बहुत तेज़ी से, है ना। तो ये है आपकी एनर्जी जो बहुत ज़्यादा आप अपने पर्सन की फीलिंग्स को रखते हो। सो जितना कनेक्ट करें उतना लीजिए, जितना कनेक्ट करें। एंड कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। लवर्स का कार्ड है तो यहाँ पर ये पर्सन काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेसफुल एनर्जीज में दिख रहे हैं। बार बार मेरी आंखों के सामने आज यही कार्ड आ रहा है, यही कार्ड आ रहा है बराबर। तो कहीं ना कहीं over thinking and sleep sleepless night. So guys I hope so connect की होगी and take care, bye bye.